नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। बिहार में बनते बिगड़ते सियासी घटनाक्रमों के बीच आज एक बार फिर से एक नया अपडेट आया है। आपको बता दें कि यह अपडेट राजद की तरफ से आया है। राजद के यानी कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री श्रीमती राबड़ी देवी की तरफ से यह बयान आया है। यह बयान 2021 यानी कि 1 जनवरी 2021 को आया है, जिसमें नए साल के जश्न के साथ ही राबड़ी देवी ने एक नया विस्फोट कर दिया। राबड़ी देवी की तरफ से दिए गए उस बयान में कहा गया है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यानी कि जदयू के सबसे बड़े नेता अब महागठबंधन के साथ हो सकते हैं। राजद की तरफ से दिए गए इस बयान के बाद से बिहार में सियासी पारा अपने सातवें आसमान पे पहुंच गया है। एकदम से ऐसा माने कि भूचाल सा आ गया है। राबड़ी देवी के बयान के बाद से बीजेपी जदयू की तरफ से बयानबाजी शुरू हो गई है। इन सारे बयानबाजियों के बीच में आपको बता दें कि यह बयानबाजी का दौर शुरू कैसे हुआ। शुरू होने का जो सबसे तात्कालिक कारण यह रहा कि अरुणाचल प्रदेश में जदयू के सात में से छह विधायक बीजेपी में शामिल हो गए। उसके बाद से जदयू बीजेपी पर आरोप लगाने लगी। आरोप प्रत्यारोप का दौर दोनों पार्टियों के बीच में जारी रहा, यानी कि एनडीए के दोनों साथी पार्टियों के बीच में जारी रहा। लेकिन इन दोनों के बीच में बिहार में राजद ने जदयू पर चुटकी लेना शुरू कर दी। उसके बाद से बीजेपी आरजेडी पर हमलावर हुई। उसके बाद से राजद जदयू और बीजेपी दोनों पर हमलावर हो गई। उसके बाद से एक सबसे बड़ा बयान श्याम रजक की तरफ से आया, जिसमें उन्होंने कहा कि जदयू के सत्रह विधायक हमारे पाले में हैं। इसके बाद से तो मानो बिहार की सियासत एकदम से बदल गई। अब कहा जाने लगा कि बहुत जल्द ही एनडीए गठबंधन टूट जाएगी। इस तरह की कई सियासी खबरें जो है सियासी गलियारों में चलने लगी। इसके बाद खुद नीतीश कुमार मीडिया के सामने आया और उन्होंने कहा कि बिहार में इस तरह की कोई घटनाक्रम नहीं है और जदयू के किस कोई भी विधायक किसी दूसरी पार्टी में जाने की स्थिति में नहीं है। इसके बाद से तो एकदम से ये लगा कि विराम सा लग गया कि बिहार की सियासत अब ठीक होगी। लेकिन उसके बाद एक जनवरी 2021 को एक बार फिर से राबड़ी देवी ने जिस तरह का बयान दिया है, उससे एक बार फिर से बिहार की सियासत गर्मा गई है। बिहार बीजेपी के बड़े नेता और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि बिहार विधानसभा चुनाव से पहले लालू यादव की पार्टी अपनी दर्जन भर एमएलए, एमएलसी को जदयू में जाने से नहीं रोक पाई। उनका 10 लाख लोगों को एक झटके में सरकारी नौकरी देने का अव्यवहारिक वादा नकार दिया गया। गरीबों, मजदूरों, युवाओं, महिलाओं ने जिन पार्टी के अनुभवहीन वंशवादी नेतृत्व को विपक्ष में बैठने का जनादेश दिया, उनका कोई न कोई शख्स एनडीए के विधायक तोड़ने के नित नए बड़बोले दावे कर अपनी लॉयल्टी साबित कर रहे हैं। इसमें कोई राजनीतिक सच्चाई नहीं है। इसके बाद बीजेपी के नेता प्रेम रंजन पटेल ने कहा कि आरजेडी सत्ता के लिए तड़प रही है और उसे पाने के लिए कोई भी हथकंडा अपनाना चाहती है। लाख कोशिश कर ले, नीतीश एनडीए के साथ ही रहेंगे। इसके बाद जदयू के प्रवक्ता संजय सिंह ने भी ऐसा ही कुछ कहा। उन्होंने कहा कि आरजेडी सत्ता के लिए तड़प रही है, जनता ने विपक्ष में बैठने का जनादेश दिया है, उन्हें विपक्ष में बैठने का मजा लेना चाहिए। लाख कोशिश कर लें, सरकार हिलने वाली नहीं है। इसके बाद जदयू के वरिष्ठ नेता वशिष्ठ नारायण सिंह ने राबड़ी देवी के बयान को हास्यास्पद करार दिया। उन्होंने कहा कि यह निरर्थक बयान है, फालतू और हास्यास्पद बातें कही गई है। राजद के लोग सपना देखते हैं, कल्पना में जीते हैं। परिणाम आए और सरकार बने एक माह से अधिक हो गए, लेकिन अब तक वे हार को नहीं पचा पा रहे हैं। उन्होंने राबड़ी देवी को निशाने पर लेते हुए कहा कि उनका बयान चर्चा में रहने के लिए उन्होंने इस तरह का बयान दिया है। बिहार में वर्तमान में सियासी पारा एकदम से ऊपर है। तीनों राजनीतिक पार्टियां एक दूसरे के ऊपर बयानबाजी का दौर शुरू कर दी है। इन सब चीज़ों के बीच में अब देखना यह दिलचस्प है कि बिहार में जिस तरह की ठंड बढ़ रही है, क्या बिहार में ऐसी सियासी पारा लगातार बढ़ता रहेगा या ठंड और गर्मी के बीच में कोई संतुलन बनता दिख रहा है। बिहार के और भी ऐसे ही पॉलिटिकल किस्सों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।